हुआ है आज कल हमारी टेक्ijuana लोजिस इस प्रकार से तेजी से बढ़री है थेकुसी प्रकार से हमारी बिमारी अभी बढ़री है तो वहीं एक तुराव जहान बाहर के जंगोड के सेवन से हमारी सेहत बनाकार अत्मक प्रमाक बभाव पढ़ रहा है ठीक उसी प्रकार से हमारी सेहत के लिए जो चीजे पोट्टिकता से भए होती हैं दरसल आज के समय वही चीजे हमारी सिहत के लिए खादरनाक साबित भी हो रही है जिसे कारण हम कई बार गंभीर बिमारियों की चप्रेट में आजाते हैं अला कि आज कल हम अपनी डिली रूटिन में ऐसी गलतियों को भी कर जाते हैं जिसे कारण हम खुदी बिमारियों को अपने सरेण में ने उता दे देते हैं आई जानते हैं कैसे अक्सर हम ऐसी गलतियों को करते हैं जो हमारी सिहत के लिए खतरनाग साबित होता है जैसे अगर आप चकुंदर को एक बार पका कर खाते हैं तो वो आपके लिए सिहत मत होती है लेकिन अगर आप उसी चकुंदर को दुबारा पका कर खाते हैं तो इसमें मौजूद नाइट्र दीरे-दीरे खतम हो जाते हैं जिसे कारण आपकी सरीच को काफी हद तक नुकसान पहुंसता है साथ या बेट की समस्राओं से ग्रासेत हो जाते हैं इस कहलावा हम अकसर पूरे दिन में ऐसे गलतियों को करते हैं जैसे आप हमेशा दूद वाली चाय पती में एक ही बार चाय पती में चाय बना देते हैं आपको बता दी कि गल्म होने के बाद चाय पती में मौजूद एंटी ओक्सिदेंट धीरे-धीरे खतम होने शुरू हो जाती है साथ इससे आप एसीडिटी समस्राओं से ग्रसित हो जाते हैं जिससे आपकी यांते काफी हद तक कमजोर हो जाती ह कि रहन है डग से रहने कि रपोट।